देखो कल विराट कोली का विकेट उसी ने लिया, जिसका नाम विराट कोली सबसे दा लेते हैं, मतलब? मतलब बेंच स्टोक्स, नमस्ते मैं पहुआ नमस्कार जहीन, मैं हूँ रहानक इंडिया इंगलिन स्पेशल रंतंत्र देख रहे हैं लेकिन कल कोली भाईया ने जो उंगली करी है ना, एक टाइम पर टीम इंडिया को महंगी पढ़ने वाली थी अबै प्ली यल बोल, प्ली यल बोल हुआ यह कि जॉनी बेस्टो जब तेरा पर बैटिंग कर रहे थे तब कोली भाईया ने उनको छेड़ते हुए का कि इसको मैदान पर गेन चोड़ कर सब दिखाई दे रहा है, लेकिन इतना कहने के बाद जॉनी बेस्टो ने भारती टीम को दिन में तारे दिखा दिये देखो कोली भाईया हम जानते हैं कि आप टेस्ट क्रिकट को मजेदार बना देते हैं, बलकि जब आपने जॉनी जॉनी को येस पापा बोलना सिखाया और अपने मूँ पर उंगली रखकर उन्हें चूप रहकर खेलने की सला दी, कसम से मजा भी आया बंपर, लेकिन एकदम से वो मजा सजा बन गई, आपकी सलेजिंग तो जॉनी बेस्टो को इतना मोटिवेट कर गई, इतना मोटिवेट तो यूट्यूब के मोटिवेशने स्वीकर नहीं कर पाते, क्या मोला तो नहीं? उन्होंने न्यूजिलेंड को धोया, और उस धुलाई में सबसे बड़िया डिटरजेंट पाउडर का काम जॉनी बेस्टो ने किया है, पहले शांदार बल्ले बाजी करने वाले कैप्टन बुमरा, फिर बहतरीन गेंद बाजी करने वाले कैप्टन बुमरा ने मैच का सबस और 6 विकेट के नुकसान पर 200 पहुचा दिया, सैम बिलिंग 7 रन और जॉनी बेस्टो 91 बना कर नॉट आउट थे, लंच से वापस लोटने के बाद सबसे पहले तो जॉनी बेस्टो ने शतक लगाया, इंगलेंडी एकदम 7 असमान पर थे, पिछले 3 टेस्ट मैचों में वल्लेबास बन गए, कोली भाईया खुद तो ढ़ाई साल से संचुरी नी बना पाए, लेकिन सामने वाले को उंगली करके बनवा दी, स्लेज होने से पहले जॉनी बेस्टो 61 में 13 रन बना कर खेल रहे थे, इसके बाद खेले के उनकी 79 गेंदो में जॉनी बेस्टो 93 बना ग जॉनी बेस्टो कि जाने के बाद ये तो क्लिर था कि इंडिया बड़ी लेने वाली सवाल ये था कितनी बड़ी, मुहमद सिराज ने जल्दी इसका जवाब दे दिया, सिराज ने सरवादिक 4 वे गड़ लेकर इंगलेंड को 284 पर बांद दिया और इंडिया को 132 की महत्व पून लीड दिलवाई, यहां आपको याद दिला दे कि जब जब इंडिया ने पहले बैटिंग करी है और 100 से ज़ादा की लीड ली है, वो टेस्ट मैच कभी नहीं हारी है, दूसरे सेशन में इंडिया की बल्ले बाजी भी आगी, लेकिन कड़ी सिर्ट चेते शुड़ कु स्टुवर्ट ब्रॉट ने उनको 11 के स्कोर पर आउट किया, कोली एक बार फिर नंबर चार पर खेलने आया और एक बार फिर उन्होंने प्रॉमिस तो दिखाया, बोलो तो पहली गेन पर बैतरीन कवर ड्राइब लगाई और उसके बाद एक और कवर ड्राइब के साथ दो बाउंडरी मार चुके था, रिदम बढ़िया लग रही थी, हमारी उम्मीद एक बार फिर उचाल मारने लगी, अगरवाल जी के हां से मिठाई का ओट देने वाली थे, कि तभी सारा प्लान बड़े बाद बेंस्टोक्स, इंग्लेंड के कप्तान बेंस्टोक्स ने कोली को बिना हमारे 952 दिन गुज़र गए, इस सज्जन को क्या तकलीब है भई, क्या तकलीब है इनको, कोली ने जब आकरी बार अपनी सेंचुरी बनाई थी तब उनका एवरेज 54 से जादा हुआ करता था, अब एवरेज की सकर 50 से कम का आ गया है, लेकिन पंत और पुजारा ने भारत की मजबूत स्थिती को और अखंड मजबूत बना दिया, रिशब पन्ने को अपनी पारी वहीं से शुरू करी जहां उन्होंने पहले इनिंग में छोड़ी थी, और दिन का खेल खत्म होने तक 46 में 30 रंड बना लिए, वहीं दूसरी तरफ पुजी बहिया को अपने ध यूट्यूब चैनल पर डाली है, उस पर पाटीसिपेज जडूट करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके फेस्बूक पेज को भी लाइक करना, बाकि हलो हमारे दूसरा चैनल क्रिक हो, आपका वेट कर रहा है जहां पर हम बहुत सारी क्रिकट के और भी मस्ती वहां प है